सात्यों, सरकार के प्रयासों का बहुत बड़ा लाब शहरों में रहने वाले मद्दिंबर को हो रहा है। मद्दिंबर को अपने पहले घर के लिए एकताय राशी के होमलोन पर ब्याज में छूड़ दी जा रही है। अभी कोरोना संकट के दौरान भी सरकार ने होमलोन पर ब्याज में छूड़ की विशेश योजना शुरू की। मद्दिंबर के सात्यों के जो घर बरसों से अधूरे पड़े थे उनके लिए पचीस हजार करोड रुपिय का विशेश फंड भी बनाया गया है। सात्यों इन सारे फैंसलों के सात ही लोगों के पास अब रेरा जैसा कानून की शक्ती भी है। रेरा ने लोगों में ये भरोसा लोटाया है कि जिस प्रोजेक्ट में वो पैसा लगा रहे हैं वो पूरा होगा। उनका घर अब फसेगा नहीं। आज देश में लगभग साथ हजार रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स रेरा के तहत रेजिस्टर है। इस कानून के तहट हजारों सिकायतों का निप्टारा किया जा चुका है। यानि हजारों परिवारों को उनका घर मिलने में मदद मिली है। सात्यों, Housing for All यानि सबके लिए घर इस लक्ष की प्राप्ति के लिए जो चौद तरफा काम किया जा रहा है। वो करोडों, गरीबों और मद्यमबर्ग परिवारों के जीवन में बड़े परिवर्तन ला रहा है। ये घर गरीबों के आत्मविश्वात को बढ़ा रहे हैं, ये घर देश के युवाओं के सामर्थ को बढ़ा रहे हैं, इन घरों की चाबी से कई द्वार एक साथ खुल रहे हैं। जब किसी को घर की चाबी मिलती है न, तब ओकी दरवाजा या चार दिवार इतना तक नहीं होता है। जब घर की चाबी हाथ आती हैं, तो एक सम्मान प्रून जीवन का द्वार खुल जाता है। एक सुरक्षित भविश्य का द्वार खुलता है। जब घर के मकान के मालिकी का हक आ जाता है, दीचा बचाबी मिलती है, तब बचचत का भी द्वार खुलता है। अपने जीवन के विश्तार का द्वार खुलता है। 35 लोगों बीच में, समाज में, ग्याती में, विरादरी में एक नई पहचान का द्वार खुल जाता है, एक सम्मान का भावर लोटाता है, आत्म विश्वास पनपता है, ये चामी लोगों के विकास का, उनकी प्रगति का द्वार भी खोल रही है.